आज हम बात करेंगे बिना इलाज ठीक हुआ एचआईवी पेशेंट। इस वीडियो में आप क्या जानेंगे? esperanza patient जो बिना इलाज एचआईवी से ठीक होने वाले दुनिया के दूसरे पेशेंट है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री के बारे में, यह कैसे हुआ और इस जानकारी से एचआईवी पॉजिटिव लोगों के लिए क्या लाभ हो सकता है। इससे पहले हम 2020 में बिना इलाज एचआईवी पर काबू करने वाले पेशेंट loreen willenberg के बारे में जान चुके हैं। इसका वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। सबसे पहले देखते हैं कि क्योर का मतलब क्या होता है। क्योर का मतलब होता है कि बीमारी को हमको पूरी तरह से ठीक करना है। एचआईवी में दो किस्म के क्योर के बारे में बात किया जाता है। पहला है फंक्शनल क्योर, यानी कि बिना दवाई हमेशा के लिए वायरल लोड काबू में रहता है, लेकिन वायरस की संख्या ज़ीरो नहीं होती शरीर के अंदर, उसको बोलते हैं फंक्शनल क्योर। और दूसरा होता है स्टेरिलाइजिंग क्योर, यानी कि शरीर में एचआईवी का वायरस पूरी तरह से नाबूद हो जाता है और निकाल दिया जाता है, उसको बोलते हैं स्टेरिलाइजिंग क्योर। तो अभी इसी हफ्ते रिलीज हुआ एक रिपोर्ट के मुताबिक esperanza patient में बिना दवाई बिना इलाज उसका वायरस की संख्या नाबूद हो गई है, ज़ीरो हो गई है, यानी कि किसी रिपोर्ट में पकड़ में नहीं आया है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर बता दूं कि एस्पेरेंजा कोई पेशेंट का नाम नहीं है, लेकिन वो स्पेनिश शब्द है जिसका मतलब इंग्लिश में होप यानी कि हिंदी में आशा होता है। यहाँ पर पेशेंट्स ने अपनी प्राइवेसी को मेंटेन रखते हुए अपना नाम डिस्क्लोज नहीं किया है और साइंटिस्ट ने इस एक आविष्कार को, एक नई शोध को esperanza patient के नाम से जाना गया है। इस रिसर्च जो हो रहा है उसके लीडिंग डॉक्टर से डॉक्टर यू यू, जो अमेरिका में एक बहुत ही बड़े इम्यूनोलॉजिस्ट है और वही डॉक्टर्स इस पेशेंट्स के जो रिसर्च कर रहे हैं। सबसे पहले देखते हैं esperanza पेशेंट्स की हिस्ट्री के बारे में। अभी इसी हफ्ते medical journal annals of internal medicine की जर्नल्स में इस पेशेंट्स के बारे में आर्टिकल प्रकाशित हुआ है। यह एक 30 साल की महिला है जो argentina देश के रहवासी है। उसको सबसे पहले 2013 में एचआईवी एंटीबॉडी टेस्ट पॉजिटिव आया हुआ था। वो एक मैरिड जीवन जी रही है और उसके पति एचआईवी नेगेटिव है।
अभी तक उसने सिर्फ एक ही बार एआरटी मेडिसिन लिया था, जब वो प्रेग्नेंट थी तब उसके दूसरे चौथे महीने से लेकर नौवें महीने तक प्रेगनेंसी के दौरान उसने एचआईवी की एआरटी मेडिसिन लिया था। उसके आगे और उसके पीछे उसने कभी एचआईवी की एआरटी मेडिसिन नहीं लिया है। मार्च 2020 में उसने नए बच्चे को जन्म दिया, वो बच्चा भी आज एचआईवी मुक्त है, एचआईवी नेगेटिव है। पिछले 10 साल, पिछले 8 साल में 10 बार उसका वायरल लोड का रिपोर्ट हो चुका है और सभी बार उसका वायरल लोड का रिपोर्ट अनडिटेक्टेबल आया है, यानी कि वायरल रिपोर्ट लेबोरेटरी की जांच होती है उसमें कभी वायरल वायरस दिखा नहीं है। और पिछले तीन साल में 2017 से लेकर 2020 में उसके वायरल वायरल आउटग्रोथ ऐसे किया है जिसमें इसके वायरस का पता लगाने के लिए लेबोरेटरी में कोशिश करी जाती है। उसके अंदर करीबन 12 करोड़ दर्दी के दर्दी के कोष को टेस्ट किया गया था एचआईवी प्रोवायरल डीएनए को देखने के लिए, लेकिन वहाँ पे एक भी एचआईवी प्रोवायरल डीएनए मिला नहीं था। जब उसने बच्चे को डिलीवरी किया तब प्लेसेंटा यानी कि जो बच्चे की नाल होती है जो माँ को और बच्चे को जोड़ती है, उसको भी टेस्टिंग का किया गया था, उसमें भी 50 लाख कोष की टेस्टिंग किया गया था। फिर भी मीन्स किसी भी कोष के अंदर एचआईवी का वायरल लोड नहीं, एचआईवी का वायरस नहीं मिला था। कुल मिला के सिर्फ सात एचआईवी डीएनए रंगसूत्र मिले थे और यह साबित करता था कि वो ये व्यक्ति एक बार एचआईवी पॉजिटिव था, लेकिन एचआईवी के नए बच्चे नहीं बन सकते थे क्योंकि यह डीएनए बिन असर बिन असर का असरकारक थे। और एचआईवी की और जीन डिजर्ट को क्या, जीन डिजर्ट का मतलब क्या होता है? एचआईवी बहुत ही कम संख्या में होते हैं, वो रंग सूत्र में एचआईवी डीएनए की अयोग्य जगह पे होते हैं कि जहां पर से वो वापस जीवित होकर में से एचआईवी का वायरस नहीं बना सकते या तो एचआईवी के बच्चे नहीं बन पाते, तो इसको बोलते हैं block and lock genetic activity. तो एचआईवी के वायरस को उस जगह पे डीएनए में रखा रख देते हैं बॉडी कि वहाँ से वो वापस जिंदा नहीं हो सकते या तो उसके नए बच्चे जिंदा नहीं बन सकते। और एक दूसरा भी मैकेनिज्म हो सकता है ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी, यानी कि बहुत किस्म के एचआईवी के वायरस पर कंट्रोल कर सके ऐसे अपने शरीर के अंदर एंटीबॉडी बनना। यह कैसे हुआ? ये बहुत ही कम होने वाली घटना है जिसको elite controller से नाम से जाना जाता है। elite controller का मतलब यह होता है कि बिना दवाई भी इंसान का वायरस की संख्या लेबोरेटरी में पता नहीं चले उतनी कम हो जाती है, यानी कि रिपोर्ट में अनडिटेक्टेबल वायरल लोड आता है। और उसका एक ही कारण है, हो सकता है कि साइटोटॉक्सिक टी सेल से वो एचआईवी पर हमला कर कर एचआईवी की बीमारी पर काबू कर लेते हैं।
अब कितने एचआईवी पॉजिटिव लोगों में ये elite controller होने की संभावना है? तो ये बहुत ही कम होने वाली घटना है और एक माना जाता है कि 200 एचआईवी पॉजिटिव लोगों में सिर्फ एक एचआईवी पॉजिटिव व्यक्ति elite controller हो सकता है, वो एक संभावना है। लेकिन अत्यंत आवश्यक सूचना यहाँ पर अब जो भी दर्दी एचआईवी पॉजिटिव है और यदि अपने एचआईवी की दवाई चालू नहीं किया है तो उसको एआरटी की दवाई तुरंत चालू करना है और जिन लोगों के एचआईवी की दवाई चालू है उसको अपनी एआरटी दवाई को बंद नहीं करना है। यह एक रिसर्च का विषय है। यहाँ पर अभी किसी भी इंसान को इसको क्लिनिकल प्रैक्टिस में नहीं लाना है और कोई भी एचआईवी पॉजिटिव दर्दी अपनी दवाई को बंद ना करे और यदि चालू नहीं किया है तो उसको तुरंत चालू करे। इसी वीडियो को देखकर अपनी एचआईवी की दवाई में अपने आप कोई भी इंसान किसी भी किस्म का बदलाव ना करे। जैसे ही डॉक्टर ने आपको सलाह दिया है वैसे ही एचआईवी की दवाई, एआरटी की दवाई को चालू रखें। अब आगे इससे क्या संभावना है, वैक्सीन और क्योर। आगे जो एचआईवी पॉजिटिव लोगों है उसके लिए क्योर होने की कैसे संभावना यहाँ से मिलती है वह देखते हैं। अभी दुनिया में एचआईवी Cure रिसर्च के लिए कुल मिला के ब्रॉडली दो किस्म की स्ट्रेटेजी को अपनाया जा रहा है। पहला है जीन थेरापी और दूसरा है थेरापेटिक वैक्सीन। जीन थेरापी में सबसे पहले किक एंड किल, यानी कि जो भी एचआईवी के वायरस है उसको मार कर उसको निकाल दिया जाता है। इस पर हमने वीडियो बनाया है, वो ये यहाँ पर आपको आई बटन पर क्लिक कर कर आप उस वीडियो को देख सकते हो। दूसरा है जीन थेरापी, उसमें है ब्लॉक एंड लॉक, जो हमने यहाँ पर elite कंट्रोल में बात किया कि जो elite कंट्रोल में हमने बात किया कि एचआईवी के वायरस को उस जगह पर रख देते हैं कि वहाँ से वो वापस जिंदा नहीं हो सकते या तो उसके नए बच्चे जन्म नहीं ले सकते, वह है ब्लॉक एंड लॉक थेरापी। और दुनिया का जो पहला पेशेंट्स जो यहाँ पर फोटो में दिखाया गया है लुइस एलिबर्ग, उसका आप आ, वीडियो देख सकते हो आ, इस आई बटन को क्लिक करके। और तीसरा है ऑप्शन है थेरापेटिक वैक्सीन्स, यानी कि enhance body immune response to HIV. अपनी बॉडी की इम्यून सिस्टम को ऐसा बनाया जाए कि जो एचआईवी वायरस को कंट्रोल कर सके। इस वीडियो को भी आप देख आई बटन पर क्लिक के लिंक पर देख सकते हो और इस सभी सभी वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। 2000 तो 2007 में सबसे पहला एचआईवी पॉजिटिव पेशेंट्स क्योर हुआ था, लेकिन जो क्योर हुआ था वो अपने आप नहीं हुआ था, लेकिन वो स्टेम सेल की थेरापी के कारण हुआ था। वो स्टेम सेल थेरापी का मकसद वहाँ पर उसको जो ब्लड का कैंसर था उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया गया था और उसके बाद एक्सीडेंटली देखने को मिला था कि इस दर्दी को स्टेम सेल थेरापी के कारण वो एचआईवी Cure हुआ था, जो बर्लिन पेशेंट के नाम से जाना जाता है। इसका वीडियो भी आप देख सकते हो।
आई बटन को क्लिक करके या तो डिस्क्रिप्शन में जाकर। ये दूसरा पेशेंट है जिसको भी ब्लड कैंसर था और स्टेम सेल्स थेरापी दिया गया था और उस लंदन पेशेंट्स के नाम से जाना जाता है एडम कैस्टलेजो। मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya, यदि आप मेरे से व्यक्तिगत रूप से ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हो तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पर क्लिक मैसेज कर सेंड कर सकते हो। यदि अभी तक इस चैनल को ज्वाइन कर कर आप मेंबर नहीं बने हो तो मेंबर बनकर आपको exclusively live talk shows, comments and live chats और स्पेशल वीडियोस के बेनिफिट्स मिलेंगे। और चेतावनी याद रखें, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.